Hello good morning friends, welcome to my channel. So आज 24 अप्रैल है। 24 अप्रैल के दिन बहुत इम्पोर्टेंट डे है हमारे लिए। तो 24 अप्रैल को हम नेशनल पंचायती राज दिवस मनाते हैं, ठीक है। तो क्या मनाते हैं? पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को आता है, ठीक है। पंचायती राज दिवस अभी प्रेजेंट टाइम में पंचायती राज मंत्री कौन है राजस्थान का? सचिन पायलट। कौन है? सचिन पायलट। और मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत। ये सब आप जानते हो कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत है। पंचायती राज मंत्री कौन है? सचिन पायलट। ऐसे ही केंद्र सरकार के सेंट्रल गवर्नमेंट की बात हो तो केंद्र में कौन है पंचायती राज मिनिस्टर? ग्रामीण विकास पंचायती राज मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। कौन है? ग्रामीण विकास पंचायती राज मंत्री। पेयजल मंत्री भी यही है और ग्रामीण विकास पंचायत राज मंत्री भी यही है। कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। और राजस्थान का कौन है? सचिन पायलट, ठीक है। एक यहाँ पे है कि पीएम मोदी ने, नरेंद्र सिंह मोदी ने पहले 24 अप्रैल 2015 को कहा था कि महिला सरपंचों के पतिया पति जो होते हैं वो या सरपंच पति की प्रथा को समाप्त करने के लिए उन्होंने आह्वान किया था, ठीक है। टोटल पंचायती राज व्यवस्था कैसी है हमारे राजस्थान में, उसके बारे में हम बात करेंगे आज। तो राजस्थान की जो पंचायती व्यवस्था है वो त्रि त्रिस्तरीय व्यवस्था है। कैसी है? त्रिस्तरीय व्यवस्था, ठीक है। टोटल कितने जिले हैं राजस्थान में? तैंतीस। यहाँ की जनसंख्या कितनी है? Six point eighty six crore, six point eighty six crore. और ग्रामीण जनसंख्या कितनी है? फाइव पॉइंट पंद्रह करोड़, मतलब छः पॉइंट छियासी करोड़ तो यहाँ की जनसंख्या हो गई और ग्रामीण जनसंख्या हो गई पाँच पॉइंट पंद्रह करोड़, ठीक है। अब देखते हैं इसके ओल्ड मतलब पहले के बारे में कि पंचायती राज व्यवस्था कैसे बनी, उसके बारे में हम स्टार्टिंग से देखते हैं। ओके, तो सबसे पहले है कि आधुनिक भारत में प्रथम बार जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, कौन थे? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा राजस्थान, मतलब कहाँ पे? राजस्थान के नागौर ज़िले में, राजस्थान के नागौर ज़िले का एक बगदरी गांव है। कौन सा गांव है? बगदरी में दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था लागू की थी। अब किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है। राजस्थान कहाँ पे की थी? सबसे पहले राजस्थान में की थी। कौन से गांव में? बगदरी गांव में, ठीक है। राजस्थान के कौन से ज़िले में? सॉरी, नागौर ज़िले में। कौन सा गांव है? बगदरी गांव। कब की थी? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था लागू की थी। उस समय मुख्यमंत्री कौन था? मोहनलाल सुखाड़िया। कौन थे? मोहनलाल सुखाड़िया। और मुख्य सचिव कौन थे? भगत सिंह मेहता, ठीक है।
अब संविधान में इनका कब प्रावधान किया? तो सबसे पहले कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 40 अनुच्छेद 40 के अंदर, कौन से अनुच्छेद के अंदर? 40 के अंदर राज्यों में पंचायत, अनुच्छेद 40 के अंदर कहा गया है कि राज्यों में पंचायतों के गठन का निर्देश दिया गया है। कौन से कौन से अनुच्छेद के अंदर? 40 के अंदर पंचायती राज्यों का उल्लेख हुआ है, पंचायत का अनुच्छेद 40 में। ठीक है, ये याद रखना है कि अनुच्छेद 40 में पंचायतों का उल्लेख हुआ है। फिर 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, नाइनटीन नाइन्टी थ्री, चौबीस अप्रैल 1993 को तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम आया। उसमें उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिया गया। अब कौन से संविधान संशोधन में दिया गया था? तिहत्तरवें, सेवेंटी थ्रीवें संविधान संशोधन के अंदर पंचायती राज्यों को क्या दिया? संवैधानिक दर्जा दिया था। ठीक है, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को तिहत्तरवें संविधान संशोधन में पंचायती राज व्यवस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिया। फिर है राजीव गांधी का काल को आधुनिक पंचायती राज का स्वर्ण काल कहा जाता है। जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे उस काल को आधुनिक पंचायती राज का क्या कहा जाता है? स्वर्ण काल कहा जाता है। नेक्स्ट है चौबीस अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाया जाने लगा उस जब से, ठीक है, उसके बाद से ही चौबीस अप्रैल को क्या मनाते हैं अपन? पंचायती राज दिवस मनाते हैं। फिर है राजस्थान में इसे तेईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे से लागू किया गया था राजस्थान में। फिर एक समिति बनाई गई थी, बलवंत राय मेहता समिति। कौन सी थी? बलवंत राय मेहता समिति। अब इसमें क्या था कि बलवंत राय मेहता समिति में पंचायती राज व्यवस्था को मजबूती प्रदान करने के लिए बनाई थी ये। क्या मजबूती प्रदान करने के लिए उन्नीस सौ छप्पन में बलवंत राय मेहता समिति मतलब बनाई, ठीक है। इस समिति में उन्नीस सौ सत्तावन में प्रस्तुत की थी रिपोर्ट, अपनी रिपोर्ट और समिति की सिफारिशों को एक अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठावन को लागू किया गया। और उस रिपोर्ट के अंदर क्या क्या था कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और सामूहिक विकास कार्यक्रम को सफल सफल बनाने हेतु पंचायती राज व्यवस्था तुरंत शुरुआत की जानी चाहिए। दूसरा पॉइंट ये था कि त्रि त्रिस्तरीय व्यवस्था हो। फिर नेक्स्ट पॉइंट ये था कि पंचायती राज व्यवस्था को मेहता समिति ने, मतलब बलवंत राय मेहता समिति ने लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का नाम दिया था। ठीक है, तो सबसे पहले कि ये बलवंत राय मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति बनाई। ठीक है, तो इस समिति के अंदर इन्होंने अपनी शर्तें रखी, मतलब ये एक रिपोर्ट पेश की, रिपोर्ट के अंदर उन्होंने कहा कि मतलब विकेंद्रीकरण हो, त्रिस्तरीय हो, ठीक है, तो कब ये रिपोर्ट कब प्रस्तुत की? उन्नीस सौ सत्तावन में की बलवंत राय मेहता समिति, और एक अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठावन को ये लागू कर दी गई थी। इसकी जो भी शर्तें सिफारिशें थी, क्या क्या थी उस रिपोर्ट में कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण हो, आधुनिक विकास कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए पंचायती राज व्यवस्था की तुरंत शुरुआत की जानी चाहिए। दूसरा पॉइंट है कि त्रि त्रिस्तरीय मतलब व्यवस्था हो। तो इस इस सिफारिश की वो मतलब इसकी सिफारिशें मानते हुए लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का नाम दे दिया गया था पंचायती राज व्यवस्था को। ठीक है, फिर नेक्स्ट है कि समिति ने ग्रामीण स्थानीय सुशासन के लिए त्रिस्तरीय व्यवस्था का सुझाव दिया था। इस समिति ने ग्रामीण जो ग्रामीण व्यवस्था है उसके लिए स्थानीय स्वशासन की त्रिस्तरीय व्यवस्था का सुझाव दिया था कि उसको क्या नाम दिया जाए, स्थानीय स्वशासन। तो स्थानीय स्वशासन अब इसको निम्न प्रकार था, जैसे कि ग्राम में ग्राम पंचायत हो, ठीक है, ग्राम में ग्राम पंचायत हो, खंड में पंचायत समिति हो, जिला में जिला परिषद हो। तीन भागों में बांटा था, ग्राम में ग्राम पंचायत, खंड में पंचायत समिति और जिला में जिला परिषद। ठीक है, इसके बाद तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे का प्रावधान किया गया। उन तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में प्रावधान किए गए, मतलब क्या क्या प्रावधान किए गए थे कि एक त्रिस्तरीय ढांचे की स्थापना हो, त्रिस्तरीय ढांचे की स्थापना हो, जैसे कि ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, ठीक है, और जिला पंचायत, तीन इनकी मतलब इनकी स्थापना हो। ग्राम स्तर पर ग्राम सभा की स्थापना हो, हर पाँच साल में पंचायतों के नियमित चुनाव हो, अनुसूचित जाति जनजातियों के लिए उनकी जनसंख्या के अनुपात में सीटों का आरक्षण किया जाए, महिलाओं के लिए एक तिहाई एक बटा तीन सीटों का आरक्षण हो, पंचायतों की निधियों में सुधार के लिए उपाय सुझाव हेतु राज्य जिला आयोग का गठन किया जाए, राज्य चुनाव आयोग का गठन हो। फिर नेक्स्ट है तिहत्तरवां संशोधन पंचायत सुशासन की संस्थाओं के रूप में काम करने के लिए मतलब शक्तियों का अधिकार बढ़ाने के लिए राज्य सरकार को सूचित किया जाए। ठीक है, और इसमें अनुसूचित में उनतीस विषयों को रखा गया था। ये मेन मेन पॉइंट है इसके, किसके हैं ये? तिहत्तरवें संविधान संशोधन की ये सिफारिशें हैं। ठीक है, फिर पंचायती राज से संबंधित है ना समितियां हैं कुछ, जैसे बलवंत राय मेहता समिति अपन ने पढ़ी थी, ये कब कब बनी थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। इसमें क्या तीन स्तरों की सिफारिश की थी। ठीक है, फिर है के के सनानत, सॉरी के सनानत, के सन सनातन समिति उन्नीस में बनी थी। यह वित्तीय स्थिति मजबूत करने के लिए बनी थी। फिर अशोक मेहता समिति ये उन्नीस सौ सतहत्तर में बनी थी। ये वो, ये वित्त आयोग की स्थापना करने के लिए बनी थी। फिर लक्ष्मी सिंघल समिति, लक्ष्मी सिंघल समिति ये कब बनी थी? उन्नीस सौ छियासी में, जो संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश में बनी थी। ये क्या देने के लिए? संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश। ओके फ्रेंड्स, तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी जल्दी। जैसे कि पंचायती राज सर्वप्रथम भारत के किस राज्य में लागू हुआ था? कौन से में हुआ था? राजस्थान में। किसमें? राजस्थान राज्य में लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसकी सिफारिश पर भारत में पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की गई थी? तो बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है। नेक्स्ट है कि सबसे पहले पंचायती राज अपनाने वाला राज्य राजस्थान ही अपी करा था, पर ये किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू की शुरुआत से हुआ था, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, बलवंत राय मेहता समिति ने किस तरह पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश की थी? त्रिस्तरीय। कैसे की थी? त्रिस्तरीय। कैसे की थी? त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत कब हुई थी? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को, ठीक है, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को किन राज्यों में सर्वप्रथम अपनाया गया? त्रिस्तरीय को राजस्थान में अपनाया था, ठीक है, राज सॉरी राजस्थान और आंध्र प्रदेश में अपनाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंचायती राज संस्थाओं को नया स्वरूप देने के लिए संविधान में कौन सा संशोधन किया? तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन। कौन सा किया? तिहत्तरवां संविधान संशोधन। फिर है कि तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन किस तिथि को लागू हुआ था? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, नाइनटीन नाइन्टी थ्री को, ठीक है। फिर भारत में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत कब हुई थी? दो अक्टूबर, दो अक्टूबर के दिन, सिर्फ यही याद रखना, डेट तो मैंने पहले याद ही कर ली। नेक्स्ट है, किस समिति की सिफारिश पर तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत पंचायती राज का गठन हुआ था? प्रवर समिति, प्रवर समिति, ठीक है। नेक्स्ट, चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन संबंधित है नगरीय स्वशासन से। किससे? नगरीय स्वशासन। ये किससे संबंधित है? शहरी इलाके से। फिर ये बलवंत राय मेहता समिति का उद्देश्य था लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण हेतु सुझाव देना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकतांत्र लोकतंत्र विकेंद्रीकरण, इसका मतलब क्या होता है? मतलब इसका मीनिंग क्या है? स्थानीय सरकार। लोकतंत्र विकेंद्रीकरण का मतलब होता है स्थानीय सरकार। फिर है पंचायती राज व्यवस्था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी, पंचायती राज प्रणाली। पंचायती राज प्रणाली किस पर आधारित है? सत्ता के विकेंद्रीकरण पर। किस पर आधारित है? सत्ता के विकेंद्रीकरण पर। फिर नेक्स्ट है, पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य क्या है? तो क्या लक्ष्य है इसका? ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण करना, गांवों में या ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण करना, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, ग्राम पंचायत के अध्यक्ष को ग्राम प्रधान किस राज्य ने कहा था? तो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ठीक है। बस भारतीय संविधान की कुल बारह अनुसूचियों में से ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? पंचायती राज से, ठीक है। टोटल बारह अनुसूचियां, उसमें से ग्यारहवीं किससे संबंधित है? पंचायती राज से। फिर है किस संशोधन के द्वारा, किस संशोधन के द्वारा ग्राम पंचायत में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित की गई है? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन में पंचायती राज संस्थाओं के लिए किस प्रकार का मतदान का प्रावधान किया गया है? मतलब किस प्रत्यक्ष एवं गुप्त मतदान का, कौन से? प्रत्यक्ष एवं गुप्त। फिर नेक्स्ट है ग्राम पंचायत का मुखिया। तो ग्राम पंचायत का सॉरी ग्राम पंचायत का प्रमुख अंग है, सॉरी ग्राम पंचायत का प्रमुख अंग क्या है? ग्राम सभा। क्या है? ग्राम सभा, ठीक है। और ग्राम पंचायत के मुखिया का निर्वाचन किसके द्वारा होता है? तो किसके द्वारा होता है? ग्राम सभा के द्वारा। फिर तिहत्तरवें संविधान संशोधन के किस अनुच्छेद के अनुसार सभी राज्यों में त्रिस्तरीय पंचायती शासन प्रणाली का प्रावधान है? अनुच्छेद दो सौ तियालीस में, अनुच्छेद दो सौ तियालीस बी के अंदर, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायती राज किस वंश की देन है? चोल वंश की। किसकी है? चोल वंश की देन है, ठीक है। फिर है बलवंत राय मेहता समिति के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। और बलवंत राय मेहता समिति कब बनी थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। फिर है किसने पंचायती राज लागू करते समय दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को इसे लोकतंत्र की प्रथम पाठशाला बताया? किसने लोकतंत्र की प्रथम पाठशाला बताया था इसको? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। फिर है पंचायती संस्थाओं के कर्तव्यों की सूची संविधान की किस अनुसूची में है? ग्यारहवीं अनुसूची में, ठीक है। कौन सी में है? ग्यारहवीं अनुसूची में।